फिर से संडे लाइब स्पेशल की तो सबसे पहले सभी मित्रों को जैई श्री महाकार, जैई श्री कृष्णा एक बार फिर से स्वागत है सभी वीवर्स का, सभी सब्सक्राइमर का और सभी फॉल्लोवर्स का आज के संडे स्पेशल लाइब वीडियो में तो मेरे सभी जो हमारे मुस्लिम भाई हैं हमारे जो भी इस्लाम का अनुसरण करते हैं तो उनसे मैं माफी चाहूँगा कि पिछले वीडियो में मैं आपको रम्दान जो मुबारक महा हैं आपको बढ़ाई नहीं दे पाया उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ तो जितने भी हमारे मुस्लिम भाई हैं जो भी मुस्लिम धर्म का अनुसरन करते हैं तो उनको रमदान मुबारफ हो आपको और आपके परिवार को रमदान मुबारफ हो और इस रमजान महा में आपके द्वारा रखे गए रोजे और आपने जो भी दुआएं अल्ला के सामने की हैं वो कबूल हो और यही आशा करता हूँ कि यह आपका रम्दान महा मुबारक हो आपको एक बार फिर से और जितनी वे आपकी ख्वाईशे हैं तमन्ना हैं वो पूरी हो यही आशा के साथ आज का जो यह संडे स्पेशल वीड क्वाई हैं यह देर सारी शुट कामना है वो करते हैं आज के वीडियो की हम फिर से शुरूआत कर लाइब तो छेशन चालू हो चुका है तो करते हैं फिर से आज के लाइब सेशन की शुरूआत समर्थ Belloktor जी पूछ रहे हैं जय श्रीग्राम मेरा नाम केसर है नेपाल से हूँ मेरा सम्मिशन 10 11 23 का है अभी तक कुछ नहीं पता चल रहा है और मेरा दोस्त का 16 11 और 22 ग्यारा दो लोगों का रिफ्यूजल आ गया है एक ही कमपनी से और रिफ्यूजल का रिफ्यूजल करते हैं तो क्या चांस है अच्छा तो आपको बताना चाहूँगा देखो सुनके अच्छा नहीं लगा रिजेक्शन चल रहे हैं 16 11 और 22 ग्यारा का आ चुका है और आपका अभी अंडर प्रोसेस दिख रहा है न मिस्टर के सर जी तो आप देखिए वेट करिए सर और रिफ्यूजल का आप अपिल कर सकते हैं बाक उन्हें रिफ्यूजल की है अभी तक उनका कोई डिसीजन नी आया है तो आप चाहें तो अपिल करिए नहीं तो आप नया पर्मिट लेकर रिफ्यूजल कर सकते हैं कि विशाल जी पूछने दिसंबर 15 का कब तक आएगा तो विशाल जी दिसंबर मंद भी चालू हो चुका है मैं आपको बताना चाहूंगा पिछले वीक यहने हां इसी वीक में गुरुवार के दिन 11 दिसंबर और 12 दिसंबर के भी कोरिय डिस्पेश के मेसेज मिले हैं जिनक कि आये हैं तो दिसंबर मंद चालू हो चुका है तो नेक्स्ट वीक आप मानलो 18 से लेकर 22 मार्च और 29 मार्च के पहले पहले आपका आई जाएगा दिसंबर मंद का और नवंबर मंद तो चली रहा था 95% क्लियर हो गया है नवंबर मंद भी विनोत थापाजी दिसंबर 14 में नेपाल से VFS किया है कब तक आएगा तो सर अगर आपने नेपाल से किया है तो आप तो मंध एट करना पड़ेगा विनोत कुमार जी क्योंकि नेपाल तक आते आते हैं 5 से 7 दिन का प्रोसेस और बढ़ जाता है दस दिन का प्रोसेस बढ़ जाता है क्योंकि आपकी फाइल न मोबाइल कंपनी में अप्लाय हुआ है वर्क पर्मिट आने में कितना टाइम लगता है और वीजा सक्षेश रेशो कितना चान्स है तो थर आपका मॉबाइल कंपनी में को अच्छा एंडर सीटी बढ़िया बाद है तो आज आएगा 10thought तीन मैने में आजाएगा जदर सिटी से इतना टाइम नि लगेगा जागरीब से तो बहुत समय लगला है अमर राधे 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 अमर जी विश्नु ठाकुरी हेलो जैश्री क्रिशना, जैश्री क्रिशना विश्नु कुमार जी आपको भी अमर जी पूछ रहे हैं जन्वरी को डिल्ली सम्मिशन हुआ है कब तक आयेगा सर 19 जन्वरी है तो आपका फरवरी मार्च अप्रेल में आएगा सर आपका अप्रेल 15 के बार आ सकता है अगर क्योंकि देखिए जन्वरी में मैं आपको बताना चाहूंगा सबसे कम समिशन जनवरी मंथ में हुआ है तो नब्धे पिचोत्तर से लेकिन अभ्धे दिन के बीच में आ सकता है आपका तो आपको वेट करना है माई का कि फर्वरी मार्च अप्रेल हाँ अप्रेल अप्रेल में आ जाएगा अरुष शहा जी पूछ रहे दिसंबर 13 दिल्ली वी एफेस किया था कब तक आएगा तो सर दिसंबर मंत की शुरुवात हो चुकी है ग्यारा बारा दिसंबर के तो हमको गुरुवार को ही मिल गए थे आपका कौन सा डेट था गुरुवार के दिन मुझे मिल गए थे कोरियर और फ्राइडे को मेरे पास पासपोर्ट भी आ गया थे ठीक है तो आपको नेक्स वीक तक तो वेट करना पड़ेगा अठारा से लेकर बाविस और दिसंबर वाले जितने भी हमारे मित्तर है जिनोंने फर्स्ट वीक में किया है तो दिसंबर का जो हमारा अनुमान था वो चालू भी हो चुका था और हो भी गया है प्रूफ है मेरे पास त कमिटमेंट किया है तो आजाएगा वेट करिए राजेश कुमार जी 16 जनवरी को मुंबई सम्मिट है कब तक आएगा तो सर जनवरी में अभी समय लगेगा सर आपका 16 मीड है तो फरवरी मार्च अप्रेल मीड के बाद ही आ सकता है अप्रेल मीड के पहले प्या सकता है दस अप्रेल को भी आ सकता है अफ जनिय दस अप्रेल को नहीं आया लग लग बदा बाद में आये आएगा आपको अम अप्रेएल मेंट के आएगा सखती अफ्रें बिस्टा जी आ Inspir आखको अच्छे चान्स अच्छे हैं वीजा भी आ रहे हैं डोनों चिजे चल रही सर अभी एक सबसे पहले कमेंट था उन्होंने बताया कि दो का rejection आ चुका है उनके मित्रों को उसी company से तो एसा चल रहा है वीजा भी है rejection भी है कृष्णा घोष जी PCC किस time लगता है तो सर PCC आप से जब आपके documents लिये जाएंगे तब PCC compulsory लगता है क्योंकि permits आने को 15 दिन एक मेने में भी आ सकता है नहीं तो 4 मेने में भी आता है तो इसलि PCC के appointment से कहीं जगा डेड मेने में है तो इसलिए PCC पहले मांगी जाती है और भी थपोस्टाइल मांगी जाती है और PCC आपका तो देखो आपका permit apply करते समय भी चाहिए और submission के time भी चाहिए valid PCC तुन्टु जी पूछ रहे है टेलर जॉब है सर मैंने आपको लास्ट टाइम भी शायज से बताया था टेलर जॉब है सर हमारे पास जो लेडर वर्क है जो companies है वहाँ पर automotive company है वहाँ पर street cover बनाना या जो भी उसमें लेडर का जो भी वर्क होगा कुशिंग तो उसमें लेडर वर्क का काम है तो वहाँ पर stitcher चाहिए याने जो भी stitch का काम जानते है नबराज बिस्ता जी आठ जन्वरी का है कब तक आएगा तो सर जन्वरी को अभी जन्वरी मार्थ वालों को अभी रुकना पड़ेगा सर 15 अप्रेल के बाद हो सकता है जन्वरी चालू हो जाएगा या मेरा नुमान है 10 जन्वरी को भी start हो जाएगे काउंसलेट डिसीजन दे सकते हैं तो 15 से लेके 20 जन्वरी तक मिल सकता है सर आपको next month तक वेट करिया आप आशिश कुमार जी सर जन्वरी मन तक कब तो सर बताया न सर आपको पिछले अपरेल में चालू होगा 15 अपरेल के असपास या 10 अपरेल से भी चालू हो सकता है जन् का फुल फ्लेश में अगर वीजा आना चालू होगा तो वो 10 अपरेल के बाद ही होगा आपको कम से कम 20-22 दिन वेट करना है अभी दिसंबर मन चल रहा है नमबर मन तो चली रहा था दिसंबर भी 25 परसेंट क्लियर हो गया है विशाल जी वीजा के कितने चांस है सर वीजा के चांस आपकी कमपनी के उपर है कुछ कमपनी में 100 में से 70 लोगों को 100 में से 80 लोगों को 100 में से 50 लोगों को 100 में से 40 लोगों को वीजा मिल रहा है इसी कमपनिया है अलग लग सुमें immigration में क्या पूछते हैं क्रोशया जाने में सर कोई immigration में इतने सवालात नहीं पूछ रहे हैं कोई questioning नहीं हो रहे है केवल आपका आप work permit उपर रख़िए आपका contract later रख़िए आपकी company के boss का name और आप company का नाम याद रख लिजे कुछ आपसे इमिग्रेशन में ज़्यादा पूछा नहीं जाएगा वो पूछते आप कहां जा रहे हैं तो आपको वर्क पर्मिट दे देना हाद में इसके बाद आपका काम खतम मिलन पोकराल जी सर मेरा दिसंबर पंदरा को मुंबई में विएफेस हुआ था कब तक आएगा तो सर बस नेक्स विक का आप वेट करो 18 से लेकर 22 मार्च और मेक्जिमम 29 मार्च के पहले पहले आई जाएगा सर वहीं से तो नेक्स विक में चांसे बहुत जादा हैं नेक्स वि हेलो सर मेरा 16 जन्वरी का किया था दिल्ली में तो सर नितिन कुमार जी अभी 10 अपरेल के बाद ही जन्वरी चालू होगा तो 20 अपरेल तक मानलो आप यह 25 अपरेल तक तो मिली जाएगा जन्वरी क्योंकि जन्वरी में सबसे कम सम्मिशन है गोपाल सिफुला जी सर एक बार मेरा पहले रिजेक्ट हुआ है क्रोशया में नया प्रोसेस से FIR में क्रोशया के लिए अपलाइ करने से दुबारा न्यू कंपानी में दुबारा कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा नहीं होगा सर दुबारा आप अपलाई कर सकते हैं बाकि आप जो आपका ट्रेड है तो वही ट्रेड रखेगा आपका माल दीजे जो भी ट्रेड था आप वही ट्रेड रखेगा क्योंकि हमारे एक मित्रे हैं असिम दाज जी कोल करता वाले वो आज क्रोश्या के अंदर है उनका लास्ट येर रिजेक्शन आया था आज वो पाइप फिटर में जा चुके हैं वहाँ पर तीन दिन पहले सोनु पाल जी भाई अब वर्क पर्मिट में कितना टाइम लग रहा है तो सोनु पाल जी वर्क पर्मिट में हर जगा से हर सिटी से हर कमपनी से अलगलग समय लगता है जागरीब से तो पांच और छे मैने मान के ही चलो और अगर होस्पलिटी सेक्टर है जागरीब में और आउट आप जागरीप में तो एक से लेके चार मिने में पर्मिट आ जाएगा अपरा असफ जी सर मेरा क्रोश्या का वर्क पर्मिट आया है पूरा मेरा PCC छे मन्त हो गए है मेरा VFS में सम्मिशन हो जाएगा या न्यू PCC बनवाना पड़ेगा सर आप न्यू मुहम्मद जी आप न्यू PCC आपने अपलाय कर दी है तो वो न्यू PCC चल जाएगी न्यू PCC आप लगाईए सबसे बेस्ट वही रहेगा भले वो अपोस्टाइल नहीं है तो भी वी एफेस सेंटर में आपकी चल जाएगी PCC नहीं वाली विदाउट अपोस्टाइल भी सम्मिट हो जाएगी और पुरानी PCC भी आपके लगेगी अगर अपोस्टाइल नहीं है तो नहीं वाली ध्यान रखिए अगर आपके पास आपका जो वर्क परमिट है उसका 60 days अभी होता है वेलेडिटी से समय है तो आप PCC करवा लिजे सोनु भाल जी बोल रहा है अगस्त में अपलाए हुआ है जागरीब सिटी से तो सर मैंने यही तो बता है जागरीब सिटी से तो पुछिय मत हमारे अक्टूबर मन्त के सम्मिशन हुए थे अभी भी नहीं आए 26 अक्ट दिन और वेट कर लो सर आप विड्रॉ ले लो हम भी विड्रॉ ले रहे हैं पूरे जागरीब सिटी से जितने भी हमारे परमीट से आने वाले 10-5 दिन के बाद हमारे पास नेक्स्ट वीक में हमको फाइनल मिल जाएगा कि विड्रॉ करना है कि पेमेंट वेट करना है दो ची यूटूब सब्सक्राइब का चांस कितना होगा तो सर री अपलाए तो सर चांस की होता है चांस असीमदाज दी का मैंने एक नाम दिया उनको रिजेक्शन आया था सर तो उन्होंने नया परमिट लिया और आज क्रोश्या में है तीन दिन हो चुके उनको अमर अमर दिसमबर में क्या समिशन कम हुई थी नहीं दिसमबर में हुई थी सर दिसमबर में फिर भी ज्यादा थी जनवरी में सबसे कम अपने फाइलों का सम्मिशन हुआ है VFS सेंटर में मोगर जी सर नेपाल नवंबर 24 को क्या है फ्राइडे को VFS कॉल पास्पोर्ट आ चुका है यानि सर आपका में मतलब समझा कि आपको पास्पोर्ट के लिए कॉल आ चुका है रिजेक्शन है इसका मतलब तो यह तो बहुत अच्छी बात नहीं है सर ठीक है यह तो चल रहा है तो आपको पास्पोर्ट कलेक्शन करने जाना पड़ेगा सर आपकी जो पेमेंटlar पर बोले जाईएगा और एक आपकी नेशनल आइडेटी हैँ हूँ तो नेपाल से ही ही ना नेपाल में है तो नेपाल से ले लेंगे सर आपको ज दुबबई से कितना टाइम लगता है सार दुबई से आपक्या सब्मिशन न का अब्बे दिन लगेंगे आपके decision आने में और permit का time तो उतना है जितना आप कहीं से भी apply कर दो permit के process का time उतना है बस VFS के submission का time कम है क्योंकि वहाँ से फाइले कम लगती है समर्थ लोग जी सर 10.11.23 से miss है Mumbai VFS में क्या chance है और हुआ है वीजा तो 10.11 का है न अचा submission S आपने लिखने में आप से गलत होगा से miss लिख दिया शाय से आपने तो सर नवंबर मन तो चल रहा है आपको next week मिल सकता है 100% मिलेगा next week अब तो जन्वरी end भी आ चुका है सर तो आपका नवंबर 10 नवंबर का है तो आज आएगा आपका next week का सामर्थ व्लोग जी वेट करवा आप और आप अपडेट देखवा आपका online status क्या आप शो हो रहा है राइट नौ विश्नू ठाकूरी जी December 6 का कब तक आएगा next week 100% आजाएगा मेरा अनुमान है December month की भी शुरुवात हो चुकी है तो बस next week जो आ रहे है December वालों के लिए अच्छे है रहे 18 से लेकर 22 March और उसके बाद 24 से लेकर आपका 29 March टून्टू सर आपको बता चुका हूँ सर टेलर जॉब है आप घड़ी घड़ी सर शे मन्ड पे पर आना ठीक रहे गा की नहीं क्योंकि एक एज़ट शे मन्ज का ही दे रहा है वर्क पर्मिट तो सर अभी सीजनल पर्मिट भी आ रहे हैं अप अगर यह तो hospitality सेक्टर का आपको पर्मिट मिल्स तो 6 मन्त का ही होता है तो आपको अभी मिल रहा है तो आप ले लीज़े अभी अच्छा टाइम है आप अगर सम्मिशन करेंगे तो वीजा चांस जो हैं 100% मानुआ वीजा चांस अगर कमपणी अच्छे तो अच्छे चांस रहेंगे अभी के समय में अगर आप अगस्त जुलाई अगस्त में यही 6 म जायगा क्या सच है तो सर आसकता है अब आपने किस ट्रेट में अफलाई किया है होस्बिल्टी सेक्टर में किया है जिसे कूक शेफ वेटर हाऊसकीपर क्लीनर तो आ सकता है और ओट अफ जागरिप से है तो आ सकता है कोई दिक्कत नहीं दिल्ली ओली 21 फरवरी डिली व्यक तो सर अभी फरवरी में तो बहुत समय है सर अभी मार्च अपरेल माई में आएगा सर माई तक तो आ सकता है माई एंड तक जाएगा सर आपका दिल्ली ओली जी कि शिखर्श शाकीर सिद्दकी जी सर वर्क परमिट में कितना टाइम लग रहा है सर सीटी के उपर डिपेंड कर रहा है परमिट आने में डिल्ली बॉइब के वन मन्त में भी आएंगे नहीं तो चार से पांच मेने छे-छे मेने भी लग जाएंगे अगर जागरिक सीटी से है तो और थोड़ा सा डिलेवरी बॉय में समय लगता है कुछ पर्मिट 20-25 दिन में भी आ रहें डिलेवरी बॉय के आपकी सिटी कौन सी है वो देखे आप और कंपनी कौन सी है सर क्रिष्णो घोष जी सर ओफर लेटर में सिगनेचर हो गया है बट PCC नहीं लिया एजेंट अभी तक तो सर PCC क्यूं नहीं लिया आपकी PCC आपकी अगर रेडी है तो PCC देदो न सर PCC क्यूं नहीं ले रहा आपका एजेंट PCC तो लगेगी सर चार डॉक्कुमेंट लगते हैं आपका पासपोर्ट आपकी PCC और अगर आप फूट डिलेवरी में है तो आपका ड्राइविं लाइसेंस और आपका दसवी या बारवी का मार्क शीट कर सर्टिफिकेट लगेग विशाल गोल जी डिलेवरी बाइक का वीजा लग रहे हैं कि नहीं सही बिल्कुल सर लग रहे हैं वीजा लग रहे हैं रिजेक्शन भी है कंपणी के उपर है हमारे कुछ तीन मित्रों के वीजा लगे हैं लाइव में बता रहा हूं एक हमारे मित्र का रिजेक्शन आया था मंबर 9 में वो कमपणी ने विड्रो किया मैंने टोटल चार फाइल लगाई थी फूट डिलेवरी में तो एक रिजेक्शन आ चुका है उनका ठीक है तो कुलविंदर सिंग जी दुबई से कितना तो सर आपको बता चुका हूँ दुबई से आप सर किस चीज का पूछ रहे हैं नितिन कुमार जी सर पी सी सी ओरिजिनल देनी पड़ेगी कि आप एफस में नहीं नितिन कुमार जी आपकी पी सी सी दीजेगा कलर कॉपी दीजे वेसे तो वहां पर अगर आप जाएंगे तो ब्लैक और वाइड ही लगाते हैं लोग कलर कॉपी लगाईए आप अच्छा र हो सकती है नहीं तो जो नेक्स्ट वीक है आपका आपका आएगा साथ से लेकर बारा जनवरी उसमें स्वारी अप्रेल उसमें जनवरी की शुरुवात को हो जाएगी और जनवरी के समिशन भी बहुत कम है तो फटा-फट फट फाइलों पर डिसीजन आएगा तो दुबई क बता दिया कुलविंदर जी आपको कितनी बार बताएं विशाल चावडा जी रामराम जीतु भाई जैश्री महाकाल आपको भी विशाल भाई हमारे बढ़ोदा से मित्र है और संडे में जुड़ चुके हैं लाइव सेशन में आपका स्वागत है अनीज गोड जी पूछ र रेंट कार जागरीब में है ये कंपनी ठीक है तो हमारे अक्टूबर मन्त के सम्मिशन है इसमें वो नवंबर के भी सम्मिशन है तो अभी तक मेरे पास पर्मिट नहीं आया मैं आपको बता रहा हूं मिस्टर अनीज जी आपका कब सम्मिशन हुआ का बताईया ट्रेजिट 123 जी हेलो भाई मैं क्रोश्या पहुच गया बढ़ाईया आपको कांग्रेस्चुलेशन मुझे मालूम है आपका वीजा आ चुका है तो लाइव में जुड़े आप क्रोश्या से तो धन्यवाद है आपका मिस्टर 123 बताईये अभी क्या चल रहा आपका क्रोश् चांस कितना है मैं एक होंगा 99% 99% चांस है एगरी कल्चर के वीजा आ रहाए में 100% कभी इसलिए नहीं केता हूं कभी कभी कुछ रिजेक्शन आ जाए तो मैं 99% ही केता हूं सबसे अच्छे चांस एगरी कल्चर फिल्ड में है वीजा बहुत लग रहे हैं कोई प्रॉब्लम तक 10 मई में आएगा 10 तक आ सकता है सर आपको मई तक वेट करना पड़ेगा मितला श्रियांच जी सर जी नमस्कार नो जनवरी का समिशन है नेपाल से कितना टाइम लगेगा सर नेपाल में आपको अभी जो एक बताना चाहूंगा समय थोड़ा सा कम लग रहा है नवंबर व को तो ऑर कम लगेगा तो आपकर जन्वरी में है तो आपका 120 दिन लगेगा प opponent 140 दिन लगते थे तो आपको वेकरना है तो आपका अप्रेल 22 के बाद आया सकता है मेरा अनुमान के वहारे समय कम हूआ है तो 20 आपरेल के बाद आएगा सर बिस अपरेल पिंदर जी सर मेरा दिसंबर 18 को सम्मिशन है कब तक वीजा आने की उम्मीद है डर लग रही है क्यों डर रहे हैं सर आपने अगर फाइल का सम्मिशन किया है तो डरने की कोई बात नहीं तेखो कुछ मित्रों को मता नहीं कि मेरा रिजेक्शन आ चुका था मैंने बताया था बाकी पता नहीं लोग मुझे फिर कॉल करके पूछते हैं कि आपका क्या हुआ मैं आज फिर एक बार रिपीट कर रहा हूं तो आप डरिये मत जब में खुद बेठा हूं यहां पर रिजेक्शन लेके आप लोग क्यों डरते हो सर अच्छा सोचे पॉजिटिव सोचे ठीक है वो नो जन्वरी का है सर तो मैं आपको बताओं आपको नेक्स्ट मंत में ही आएगा सर आपका मिठला जी आपको नेक सकता है यह 29 मार्च तक आ सकता है आपका डिसीजन दिसंबर मन की तो शुरुवात हो चुकी है तो 22 से 29 के बीच में आएगा सर आपका मेरा अनुमान है क्योंकि दिसंबर मीड के बाद है आपका अंकुष जी पूछ रहे हैं सर मेरा ओफर लेटर मार्च एंड तक आएगा ए रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपके एजेंट को बोलिए अगर जागरीव सिटी से अपलाय कर रहा है तो आप बिल्गुल प्रोसेस मत करौब अपको ऑच्छी सला देता हूं अगर आपका होस्पलीटी सेक्टर में है तो फिर अपलाय कर देना जाग्रीव से और अगर कंट्र वीजा अगर आपका आता है तो आपका इस्टिगर का पूर्ट की वह जेन्यून है कि फेक है सर अगर आपने वीएफस सेंटर में सब्मिशन किया है दिल यह इन्डिया के अंदर तो आपके घर पर पासपोर्ट आ रहा है यह आपके एजेंट के पास आ रहा है तो वीजा 100% ज मज़ लेना गुरुप्री सिंग जी जैश्री महाकाल जैश्री महाकाल आइम फ्रॉम दुबई आफ सेवन यह एक्स लाइट एंडी बस ड्राइवर इन यूएए सर आपके पास सेवन सेवन यह का एक्स्पिरियेंस है बहुत अच्छी बात है सर जागरीब सिटी से हमारे खुद के पर्मिट्स याने हमने जो फाइले लगाई हमारे फ्रेंड्स की तो मोर देन 30 से प्लस फाइले मेरी जागरीब सिटी में अपला है और अभी तक पर्मिट ने आया है कुछ दो जो आप बोड़ रहे हो वो भी टेक्सी ड्राइवर स्व नहीं तो आउट आप जागरीब से अपलाए करवाओ री अपलाए करवाओ वहां से विड्रो करिए फाइल को इश्वर गुरांग जी पर्मिट एक्च्वली पर सत्तर दे होने के बाद क्या वी एफस नहीं सर आपका पर्मिट अगर आच चुका है मान लीजे मैं आपको ज करिए हैं मई से जून से तो आपकी वेली डिटी कर रहे हैं कि वह कब से स्टार्ट तो उसके साट थिन के भीतर भीतर आपको जमह करना है थीक है तो आप बीजे आutable आप का पर्मिट है आप मुझे वह साफ करिएगा में आपको बताऊंगा कि आपकी पर्मिट की वैलेटी अगर आप समझ रहे हैं, तो आप चेक करिए, ऊहो, पॉलिटीकल पार्टी, गूट मॉर्निंग, फ्री विजा हे, क्या, सर, तो सर, फ्री वीजा, तो पॉलिटीकल पार्टी जी, आप तो फॉलिटीकल पार्टी हो, तो आपके तो मोदीजी से समपर्ख होंगे बड़ी बड़ी पार्टी उसे आपका तो काम यह हुई आपको तो डिपलोमेटिक पासपोर्ट मिल जाएगा सर मजा कर रहा हूं सर आपके पास कोई स्कील है तो आप बिल्कुल क्रोशिया के अंदर सर फ्री में जॉब सर्च करिए क्रोशिया जा सकते हैं आप इलिजिबल हो किसी भी कंट्री में आप जॉब कर सकते हैं आपके पास स्कील होना चाहिए सर मेरे साथ मेने का एक्स्पीरियंस बता रहा हूं मोर देन हंड्रेट परसंड एसे मेरे कॉंटेक्ट में हैं जो क्रोशिया जा चुके हैं विदाउट एनी एजेंट्सी कंसल्टेंस या फ्रेंड्स के दुरू डारेक्ट एंप्लॉयर से कर चुके हैं गाव गोपाल सित्ुला जी सरust 2024 24 पर कतर वी एफस क्या है कब तक आएगा अच्छा आपने चार फरवरी को किया है तो सर आपको 80 दिन तो मिनिममूम 60 से लेके 80 दिन लगेंगे सर आपने कतर से वीपस किया है ना तो आपका फरवरी है फरवरी मार्च तो आपका अपरेल 10 के तो सर इसका मैं आपको बता तो चुका हूं वीजा चेक के से करते हैं डिटेल में बताईए तो सर आपको मैं बता चुका हूं आप मुझे भेजो आपका अगर वीजा चुका है मैं आपको उसकी बारी की हैं बताऊंगा सर आपको आपका पासपोर्ट पर अगर वीजा स्थाम तो मई में जाब आएंगे गोरव धिमान जी आप मई में जाब आएंगे और अगर फर्वरी 1st का है तो आपका फर्वरी मार्च अप्रेल END में भी जा सकते हैं sandip palf g 23 जनवरी सम्मिशन का कितना टाइम लगेगा तो सर जन्वरी में तो अभी वेट है आप 20 अपरेल तक मानो 20-25 अपरेल तक आपका आएगा सर इसके पहले नहीं आपाएगा सर सुभा बाहद्दूर जी। डिसंबर अठा का है तो सर्दिसंबर 18 वाले सभी जो मित्र हैं हमारे सभी यही सवाल करते हैं वीजा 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 आपके पास और कोई स्थाफित नहीं होता थीक है अच्छी बात है आपकी उम्मिदे हैं की आशाय हैं तो सभी भाईयों को कोरिया डिस्पेच के मेसेज मिलें तो हमारे कौन है सुबा भादुर जी आपको वेट करना है नेक्स्ट वीक तक का 22 से लेके 29 मार्च तक आपका आएगा डिसीजन हाला कि 11 और 12 दिसंबर के वीजा आ चुके थे लास्ट विक गुरुवार क हो सकता है आपको 22 को मिल जाए जस जी आपको बता चुका हूं सर इसका चेक के से करना है वीजा तो सर आप मुझे पासपोर्ट भेज़ दो मैं आपको पूरी उसकी हिस्ट्री डिटेल बताऊंगा लाइव में बताऊंगा तो मजानी आएगा अमित कुमार जी जुट चुक है सर डिलेवरी बॉय का सर हर एजेंट्स का अलगलग रेट है कोई आपको एक लाग रुपय में भी भेज सकता है क्रोश्या कोई दस लाग भी लेता है सब एजेंट्स के कंसल्टेंसियों के अलगल चार्जे से तो आपको जहां से कम रेट मिलता है और आपको उनके उपर है तो आप वहां से अपलाई करिए और अपने साफनों को साकार करिए डिलेवरी बॉय में हमारे भी कुछ तीन लोगों के वीजा लगे हैं तो मैं आपको लाइव में बताना चाहूंगा मुझे कहा गया था कि फूड है बाकि उनको फूड नहीं दिया गया तो वो मुझे ह ही फाल्ट मानते हैं ठीक है अब उनको बाते समझ में आ चुकी है चार दिन हो चुके हैं अभी वो सर अपना जौब पे भी जा रहा है तो शुरू शुरू में उनको थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ा है हर किसी को करना पड़ता है तो डिलेवरी बॉय का खर्चा इतना म में आपको बता चुका हूँ पेले आप उसका प्रोसीजर समझेगा ठीक है अमित कुमार जी क्या व fellas Amidman नहीं मिल रही हीग नहीं मिल रही सर अमित कुमार जी आपका कहा क्रोश्या में लगा है सर आप तो सर्विया वाले भाई साब हो हमारे सर्विया क्रोश्या के पास सर्विया वाले हैं तो सर व्येफेस अपाइन्मेंट आपको क्या जरूर होते हैं क्या आपने क्रोश्या का परमीट भी अपलाई किया है क्या मिस्टर अमिर कुमार पूरे बंद हो चुके हैं आपको अपरेल मंत का अपॉइन्मेंट मिलेगा बताईएगा ठीक है कि सुभा बहादूर जी तो सर बता चुका हूं सर आपको वीजा नहीं आया है तो सर वेट करो सर वेट करो अच्छी आप सोचो दस दिन के बाद आपको खुशकवरी मिले सुभ चुका है प्रभकरण जी अक्टूबर 26 समिशन और बैंगलोर तो सर आपका अक्टूबर 26 में समिशन था तो आपका केस में क्या हुआ है सर यह तो प्रभकरण जी रिबाय मेट्रिक हुआ है या आज भी आपका अंडर प्रोसेस दिखा रहा है कांसलेट तो बताईए क्या तो इतनी जल्दी आधा गंटा बीच चुका है मां उम्मेद नहीं थी कि आधा गंटा भी हो गया बाते करते करते आप से जतिंदर सिंग जिंदी सर्जीम हमने अगस्त में अपलाए किया था क्रोशा के लिए जिसके पास पेपर अपलाए किये हैं बोल रहे हैं कि आपका आएगा आप बताओ तो सर आपको अफ़र लेटर मिला है क्या सर बताइए उस पर जागरीब सिटी है यह आपको अफ़र लेटर भी नहीं मिला है तो मैं के रहा हूं बुरा मत मानिएगा जतिंदर सिंग जी तो मैं आप से यही कहुँगा दस दिन और वेट कर लो मान सम्मा दस दिन का और रख लो आप नहीं तो दूसरे कंसर्टेंट से अपनी फाइल लगाई है मैं आपको बता रहा हूं जागरीब सिटी से हमारे अक्टूबर के परमिट नहीं है आप तो अगस्त वाले हो आप तो बहुत ज्यादा समय इसमें लगा चुके हो तो आप से यही का बोल दो कि हमें पेसा दे दो कि दीपक पांचाल जी सर प्रोसेसिंग टाइम क्या है तो सर प्रोसेसिंग टाइम अगर क्रोश्या का फुल प्रोसेस पोच रहे हैं तो कहीं कहीं सिटी से 6 मेने और कहीं कहीं से 9 मेने लग जाएंगे आपके क्रोश्या प्रोसेस में टोटल याने permit से लेके visa तक क्या process बता रहा हूं सर आपको में नितिन कुमार जी metamate company से work permit आया है केसी company सर metamate company के नाम पे इतने fraud हुए हैं सर metamate company अभी work permit issue नहीं कर रही सर आपका permit भेज देना मुझे आपके साथ scheme हो रहा होगा 101% बता हूं metamate company ने अभी hiring पिछले एक साल से ही बन कर रखी है metamate company के पूरे मेरे पास more than 40 से plus permit आ चुके हैं सब fake work permit आ रहा हैं तो आपका permit भी मुझे अनुमान है fake होगा सर आप check करवा लेना प्रभा करण जी पूछने अक्टूबर 27 VFS submission on Bangalore आपने सर बता री बायोमेट्रिक देखिए आपका री बायोमेट्रिक है सर मुझे लगा था आपका री बायोमेट्रिक है जन्वरी में ठीक है सर तो जन्वरी है आपका फरवरी मार्च तो सर मेरा अनुमान है आपको पांच जो अप्रेल है पांच से दस अप्रेल को मिल जाना चाहिए मेरा अनुमान है आपको प्रभा करण जी वीजा लगेगा 99% में यही आचा करता हूँ वीजा लगे आपको पांच से लेके 10 अप्रेल तक वेट करना है सर रमेश लामबाजी सर मेरा आठ नंबर पे रिजक्ट आया है तो सर में भी आठ नंबर वाला पिठाओ आपके सास्थ मेठाओ मेरा भी आठ नंबर मैं आया था ठीक है में फिर रियापलाई किया है 20 दिन हो गए हैं ई chill नहीं आया रियपील का वीजा चार्ज कितना है सर में आपको बताओं आपने रिअपील किये आपसे पेले भी हमारे कुछ फ्रेंड्स हैं जिनोंने अक्टूबर में अपील किये ठीक एक स्टडी विजा वाले हैं हमारे फ्रेंड्स और नवंबर में ये वर्क विजा वाले ही है तो उनके भी अभी decision नहीं आए सोच लो नवंबर में उन्होंने submission किया है तो मेरा अनुमान है तो नवंबर मन चल रहा है हो सकता है आने वाले दो वीक में उनका decision आज आएगा अगर उनका decision positive आएगा तो मैं आप सभी को बोलूगा कि आप लोग भी reappeal कर ये समझ रहे हैं नंबर आट के बाद ठीक है जतिन्दर जी इतने time बाद क्या work permit निकलते हैं हाँ सर निकलते हैं आठ-ठ मेने में भी permit आते हैं 9 months में भी permit आते हैं सर कुछ case इसे हैं 9 मेने में permit आए 8 मेने में आए 7 मेने में 6 मेने में आपके case में भी सेप्टमबर अक्टूबर नौमबर दिसंबर जन्वरी फर्वरी तो सर आपके तो पूरे नाइन मन्थ हो चुके हैं सर तो बस आप दस दिन और वेट कर लो आप भी हो सकता आपका भी पर्मिट आ जाए जस्विंडर सिंग्जी आपके पास क्या ड्राइवर जॉब की वेकेंसी हे क्रोशा के लिए सर्ड मेरे पास फूर डिलेवरी की है ड्राइवर जॉब भी है टेक्सी ड्राइवर की जॉब भी है बिलकुल मिल जाएगी सर आपको डिपेश जी पूछ रहे हैं यूरो फोक्टस डियो डिसंबर 15 सब्मिशन हुए कितना चांस है सर डिसंबर सर कंपनी का देखो आपको मैं अभी अकर यह कंपनी होती तो मैं बता देता कि हां वीजा आए है मेरे पास इस कंपनी की फाइलिंग नहीं आई यह तो डिसंबर है त को सर आपको बता सुखा हूं सर आपने वही कौपी पेस्ट कर दिया दिपेश जी आपको बता चुका हूं आप वेट करो सर रूरो फोक्टस डियो कमपनी है आपकी सर तो वेट करो आप तो हाटी निकल गया पूझबाकिए 10 दिन का वेट कर लो राजेश कुमार जी इंडिया में रहे कर टियार पी अपलाए कर सकते हैं क्या टियार पी सर वहां की अपलाए होती शाय से लुद्वानिया की है शाय से आप उसी कंट्री का पूछ रहे हैं क्रोश्या में टियार पी नहीं अपलाए होगी क्रोश्या में टियार सी बनती सर जैसे हमने पहले ड्राइवर के लिए अपलाई किया था और दुबारा में ऑपरेटर के लिए अपलाई करता हूँ तो नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी सर आपका पर्मिट थोड़ी आया था सूरज रेष्ठा जी सर रियपील का डिसिजन आने में कितना ठाइम लगता है तो सर उतना ही समय लगता है जितना अप फ्रेज सम्मिशन करते हैं किसी भी वीएफेस सेंटर में तो उतना ही समय मानिया आप 90 दिन 100 जैसे किसी ने अक्टूबर मन्त में सम्मिशन किया था किसी ने नवंबर में तो नवंबर के 24 नवंबर के रियपील करके आये तो उनका डिसिजन अभी नहीं आया हो सकता है नेक्स्ट विक आ जाएगा तो में आपको हमारे चेनल के मार्ध्यम से आपको इंफॉर्म करूंगा और उनका वीजा लगता है तो उनको इंटर्व्यू में भी लाऊंगा कि इन्होंने अपील कप करी क्या प्रोसेस था हलाकि प्रोसेस तो बता चुका हूँ क्या डॉकुमेंट्स लगते हैं रियपील के और उनका डिसीजन क्या निकला ठीक है वो भी बता आए जाएगा तो सर अनिस जी बता चुका हूँ आपने जनवरी में फाइल लगाई है ठीक है सर अनिस कुमार जी तो आपके असोसियेट्स ने क्या बोला है आपको वेट तो करना पाएगा सर हमारे भी रेंट अकार कंप कंपनीस का तो आप उनलाइन सर्च करिए सर कंपनीस सब अच्छी होती आपका 15 दिसंबर है पेले भी बताया सर आपका नेक्स्ट वीक आ सकता है मेरा नुमान है 22 मार्च को आ सकता है मिस्टर पोकराल जी पिन्टू 420 सर कारपेंटर में वीजा रेशो कितना है तो पिन रखार जी सर वीएफेस में हमारा PCC पुराना पुराना लग गया है क्या हो सकता है प्रॉबलम तो नहीं आएगा सर आपका पुराना PCC लगाए एक्सपायर PCC भी ले लिया है तो कोई प्रॉबलम नहीं सर आप वेट करिए डिसीजन का और वीजा लगे हम यही आशा क भी शुरुवात हो चुकी है हमारे पास 11-12 दिसंबर के वीजा है है 8 दिसंबर के भी हमारे मित्र का आया था हलाकि उनका रिजेक्शन आया था ठीक है तो आपको नेक्स वीक तक वेट करना है मेरा अनुमान है अगला जो वीक आ रहा है आपका जो 18 से लेके 22 मार्ज तक आपने ृप्ली किया कि अपील किये सर प Heritage बदाईए अगर आपने रियड रियापलाई किया याने रहने नय परमिट का प्रोसेस किया तो परमिट आए गा उसके बार सिर्फीर आए सब इसे केस है हमारे पास ठीक है आपने वही copy paste कर दिया सुमीत गिल जी हाई सर हाई हाई सर हम बढ़िया है आप बताईए सुमीत गिल जी बताईए आप केसे हैं अंकुष जी पूछ रहे हैं जागरीब से क्यों नहीं work permit apply करना चाहिए बताईए क्या reason है तो सर इसका reason है इसके पीछे सर जागरीब से स सबसे ज्यादा bulk में permit apply है और चितनी भी companies हैं उनके जो head office है जागरीब सिटी से ही रजिस्ट्रेट हैं बड़ी बड़ी companies हो यहां छोटी skill की भी हो minimize company हो maximize company तो सभी companies क्या होती जागरीब सिटी में apply थी पहले अब उन ही company ने क्या करा है अपनी branches अलग लग नाम से खोल लिए husband की तो यहां जागरीब में company उसकी wife ने वहाँ खोली तो आप वहाँ apply करिए जागरीब सिटी में बहुत ज्यादा stuck है मैं आपसे यही कहूँगा कि जागरीब सिटी से आप बिल्कुल दूरी बनाये रखे जैश्री महाकाल बोलो उन तो जैश्री राम बोलो वहां मत apply करो बस आपको अपनी मदद खुद करना है अपना हाथ अपना विकास ठीक है आप अपना खुदी आपकी cv cover letter बनाईए आपके पास जो skill है उसी की skill के साब से आप online प्रोटर्स पर जाईए और अपनी cv डालिए आपको free में job मिल जाएगा इसके बाद है हमारे राठोर महसीन जी आ चुके सर क्रोश्या में कौन से mobile network यहां का चल सकता है बहुत अच्छा प्रेशन है सर सबसे अच्छा network वहां पर आपको मिलेगा आपको सबसे बढ़िया अगर आपको कोई text message आना है तो फटा फट आएगा आपका एरटेल कंपणी का ठीक है जी ओ का network वहां पर नहीं है अंबाली जी वहां पर fail है एरटेल कंपणी बढ़िया है वहां पर एरटेल की sim ले जाईए नहीं तो आपकी जो sim है उसको port करवा ल होता है आपका भी six month का तो minimum रेता है यह study visa six month के लिए जा रहे हैं आप one year के लिए तो उतना ही time process है सर जितना की work visa का समय है उतना ही student visa के मनीश studio nine month के paper ठीक है हाँ सर्थ nine month का अगर आपको permit मिला है तो बढ़िया है three month वाला मत लीजेगा six month minimum लीजिए और six month के बाद आपको जिदना भी permit मिल रहा है अभी की condition में बता रहा हूँ आज जो चल रहा है March तो आप apply करिएगा March अप्रेल तक भी apply करिए अगर आपका permit आ जाता है तब तक और जून के बाद आपको मिल रहा है six month वाला तो आप submission मत करिएगा chance आपके 30 से 20% हो जाएगे अधीब थापा जी क्रोश्या का काम करो मेरा ठीक है सर क्रोश्या का काम हम प्रोसेस करते हैं आप किसी भी नेशनल्टी के हैं पाकिस्तान नेपाल भूटान श्री लंका कोई problem नी सर वेलकम पिंटू जी का प्रेशन है सर पुलिस clearance certificate की a state situation के बाद जब VFS में submit करो तो 6 months over हो गये हैं तो क्या problem होगा सर आपने अगर submission किया है तब तक आपकी PCC valid थी और प्रोसेस के टाइम ही आपकी जैसे 20 दिन बाद 30 दिन बाद अगर आपकी PCC expire होती है तो कोई problem नी सर आपकी PCC आपने जब submit की थी तब तक तो valid थी अब वो translate में अगर 90 दिन 100 दिन लगा हैं तो आपका उसमें कोई फाल्ट नहीं है ठीक है सर फ्रेश पासपोर्ट पर वीजा मिलता है क्यों नहीं मिलता वीवर जी बिलकुल मिलता है फ्रेश पासपोर्ट पर भी मिलता है किसने आपको बोला नहीं मिलेगा तो लाइफ सेशन अभी 44 हो चुका है तो 15 मिनट का और लाइफ सेशन करेंगे फटाफट प्रेशनों का उत्तर देंगे सिमर गिल जी सर मेंने टूरिस्ट अवीजा अपलाई किया था क्रोश्या का 2021 में अभी मेरी फाइल लगी हुई है हमें मेल आया है वहां से कि वहां रिजर्ब पूछ रहे हैं कि वहां कि ये रिफ्यूज हुआ है आपके मेरे पास आपने प्रेशने इसा लिखा है सर मुझे समाझ मिन्यार सर मैंने टूरिस्ट वीजा अपलाई किया था क्रोश्या का 2021 में तो सर 2021 में क्या था अभी मेरा फाइल लगा हुआ है हमने मेल है वहां से वह रिजर्ब पूछ रहे हैं हाँ तो आपको सर रिजर्ब देना पड़ेगा न आपने जब आपको बताना चाहूँगा आपका टूरिस्ट वीजा में रिजेक्शन आया था ठीक है तो आपको उनको मेंशन करना था कि हमने हमको रिजेक्शन आ चुका एक रिजर्ब लेटर डालना था तो आपको मेल आया तो सर आपको इस मेल का रिप्लाइ करना है समझ गया है आपने काउंसलेट से अपनी जो ये रिजेक्शन की बात थी क्यों चुपाई बुरा मत मानिएगा सिमर जी और यह सच बता रहा हूँ आपको live में आपको rejection आता है तो आप बताइए मैं आपको case बता रहा हूँ हमारे एक मित्र है असीमदाश जी उनका work visa में पिछले साल rejection आया था तो उनका हमने डाला था और आज वो visa भी लग चुका है हमारे भाई साब का आज क्रोश्या के अंदर है पिछले चार दिन से ठीक है तो आपको अगर message आया mail आया तो आप उसका mail का apologize यानि आप उनसे माफी मांगेगा इसा message करिया टेक्स में यानि mail करिएगा कि हम माफी चाहते है कांसलेट को बोलिएगा मुझे गलती हो गई मैंने जो आपको जानकारी नहीं दी तो उसके लिए मैं माफी मांग रही हूँ या मांग रहा हूँ कि हमने आप जो मुझे rejection आया था तो मैंसे गलती हुई है मैं अपनी गलती स्विकार करता हूँ मेरा rejection इस date को आया है तो मैं मैं अपनी गलती स्विकार करता हूँ आशा करता हूँ आप मेरी इस गलती को एक तरफ रखेंगे और मुझे वीजा ग्रांट करेंगे ठीक है यह आप लिखे मेल में प्रॉपर नी लोकेश जी पूछ रहे है सर जी मेरा फरवरी 29 में वर्क पर्मिट समिशन हुआ है मेशन आउट आफ जागरी तो सर देखो जितने भी हमारे मित्र जुड रहे है अब आपने समिशन कर दिया है अब उसमें सीटी मेटर नहीं करती कि कहां कौन सी सीटी से आपका पर्मिट आया मेटर करता है आपकी कमपनी के सीटी के सर तो आपने अभी फरवरी 29 में ही किया है सर बिलकुल अभी तो आपको कितने दिन में अठरा दिन तो वह है मुश्किल से तो आप आपका मार्च में ही मानो मार्च अप्रेल माई तो आप सर मई एंड में भी जा सकते हो नहीं तो जून 10 से 15 तक जा सकते हो अगर प्रोसेस 75 दिन आएगा तो आप जून में भी जा पाओगे अगर थोड़ा सा समय बढ़ा 90 से और ज्यादा लगा तो आप जून में जाओगे कमल रस्तोगी जी जीतु भाई साथ दिसंबर का वीजा कप तक आएगा तो कमल रस्तोगी जी बस अगले हफ़ते आपको खुश खबरी मिल जाए यही मनोकाबना है हमारी आज सिमर गिल जी सर बहुत टेंशन सर बहुत कोश्चन मार ठीक है सर बहुत टेंशन है वीजा में केसे प्रॉब्लम तो नहीं होगा तो सिमर जी आपको बता चुका हूं सिमर गिल जी आपने गलती करी थी आपने मेल का प्रॉपर रिप्लाय कर दिया है ना तो ठीक है अब उसको 50 से 40% खुदी कम कर दिया है आप एक suspected हो गए उनकी निगाह में काउंसलेट की जर में कि आपने अपनी ये जो rejection की जानकारी उनसे छुपाई है आप किसी भी तरह प्रोश्या जाना चाहते हो समझ रहे हैं Royal King जी आपको बता चुका हूँ reapply में कितना टाइम लगेगा सर तो उतना ही साइमा लगता है जितना आप नए फाइल का प्रोसेस समिशन करते हैं quick news hd सर नवंबर से work permit apply किया हुआ है कोई response नहीं आया है तो सर आपको क्या offer letter आपको online submission slip नहीं मिली है तो आप wait मत करिए सर आप update लीजिए quick news नहीं तो आपका समय खराब होगा और अगर आपको ये चीज़े मिल चुकी है तो wait करिए सर मुहित शर्मा जी सर सेप्टेंबर की file लगी है शायर agent ने नवंबर तक submission किया है work permit कब तक आएगा तो सर नवंबर का है अगर जागरीब city है तो सर जागरीब city से तो मैं आपको बता नहीं सकता हूँ सर कितना समय लगेगा work permit का तो मैं खुद prediction जागरीब city का आपको बोलूँ तो 9 month भी लग सकते हैं सर आप इतना wait कर सकते हो तो करिए wait जागरीब city के लिए शिव प्राण जी राधे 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 जैश्री महाकाल आपको विपिन स्रेश्ठा जी वेरहाउस में आपको सर बता चुका हूँ वेरहाउस में जदर city से mobile company में 20 से 25 अपला हुए हैं एजेंट बोल रहा है कि March last में work permit आएगा तो सर आ सकता है बिल्कुल आ सकता है permits में क्या है 20 से 25 अपला है 10 का आए 15 का आए 20 का भी आए इसा आएगा permits शिव प्राण जी VFS submission के एक दिन बार मेरी PCC expire हो गई हो रहा है तो कोई समस्या नहीं सर हो जाएगा आपका submission नेपाली news PPKD केसा है सर तो या online आपको सर्च करना पड़ेगा नेपाली news इंदरजीत जी कपरेशने सर मेंने WhatsApp किया है कोई जवाब नहीं दिया क्रोश्या का electrical में तो सर आप उनको और बार-बार mail करिए बार-बार WhatsApp करिए जो उनकी company के HR है तो देखिए आपको समय देना पड़ेगा आप online process कर रहे है उसके लिए मैं आपको salute करता हूँ आपको सफलता मिलेगी बाकि उसमें आप एक company को target मत करिए कम से कम 10 से 20 company को आप mail करिए अगर WhatsApp है तो उनको mail करिए कही न कहीं से आपको खुश खबरी मिलेगी क्योंकि price करने पर सफलता जरूर मिलती है टेंशन मत लिजिए Official money जी sir मेरा permit कुक का है मुक का है मुक काम में है आता कुक का क्या मुझे काम नहीं आता कुक का तो sir आपको सीख के जाए Mr. Official money जी आपको कुक का काम नहीं आता तो आपकी मम्मी जी से सीख लो बहन जी से सीख लो या घर में जितने भी बुजुर्ग है आपकी उन से सीखे आप कुक का काम ठीक है या किसी professional hotel में लग जाए आप assistant cook में लग जाए किचार पर में तो सीख जाएंगे आप 3-4-6 मेने में केसर सिंग जी पूछ रहे है मैंनों पंजाबी नहीं आ दी माफी चाओंगा केसर सिंग जी मुझे गुर्मखी भाषा नहीं आती पड़ना तो आप हिंदी में लिखिए तो मैं पड़पाऊंगा शमा चाओंगा आदिप थाबा जी आप क्रोश्या का काम करते हो जी बिल्कुल हम क्रोश्या का वर्क पर्मिट का प्रोसेस भी करते हैं अगर आपका पर्मिट आ चुका है तो क्रोश्या की फाइल भी रेडि करते हैं कोई प्रोब्लम नहीं तो बावन मिनिट हो चुके हैं फटाफट अब लाइव सेशन को समाप करने के लिए फटाफट प्रेश्णों को बढ़ते हैं अमन्दीप सिंग जी का सर साज मन्त हो गए वर्क परमिट नहीं आया तो अमन्दीप जी आप बिल्कुल आपकी कंसल्टेंसी एजेंट से मैं खुद बोल रहा हूं हमारे खुद के परमिट फिर बता रहा हूं अक्टूबर के अपला है हमने डिसीजन दे दिया है अगले 20-22 तारिक को हम फाइनल डेडलाइन थी हमारी खब्दम हो चुकी है परमिट आना है तो हम वेट करेंगे नहीं तो मनी बेक ले रहे हैं हम खुद जागरी शिटी वालों से तार अवितार भाई जी एरलाइन में पॉइलेट का जाब चाहिए अच्छा अच्छा मजा करने वाले सर बहुत अच्छी बाद है अमंधिप सिंग जी साथ मत हैं सर बढ़ा चुका हूँ नेपाली जी ने कर से कहीं लड़का फिफ्ट भाव जिए इसरीकका 5 भावय या सेकंड पलविंदर पाल कार्पेंटर का हो सकता है सर बिल्कुल हो सकता है कारपेंटर की जोब मिल सकती है आपको रियपील फीज कितनी पेकरनी होती है तो सर रियपील की फीज है 3870 याने 43 यूरो है तो 3870 रुपए वो लगेंगे 1928 रुपए VFS का चार्ज लगेगा आपका इतना ही खर्चा आता है रियपील का प्रसाद जी माल्टा VFS सर्व माल्टा का मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन नी हम केवल क्रोशा का प्रोसेस करते हैं तो आयूज दा पॉसिबिलिटी जैश्री महाकाल हमारे आयूज भाई जाक चुके हैं 12 बच्चुकी है तो जैश्री महाकाल आयूज भाई आपको स्वागत ह आपका लाइव में जुड़े आप उज्जेन से हमारे इंग्लिश नॉलेज जी ने तो प्रेशन को मनपृत जी का प्रेशन है सरॉफर लेटर का 30 दिन के हो गया है वर्क परमिट कितने दिन में लग आएगा तो मनपृत जी आपका प्रेशन अच्छा है बाकि आपकी अग आपको बोले जागरिफ सिटी से मत अपलाए करिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं अगर आपका जागरिफ सिटी से आउफर लेटर पर आप पढ़िए कंपनी कहां पर है तो आप उसको केंसल कर दो प्रोसेस को आज ही रोक दीजिएगा English Knowledge 5 December का VFS हुआ है मुंबई में तो सर बस नेक्स्ट विक मिल सकती है आपको गुड न्यूस इंग्लिश नॉलेग जी नेक्स्ट विक आपका बहुत अच्छा है याने 18 लेकर 22 मार्श को मिल जाई गुड न्यूस आपको सर Supply Chain सर 11 जन्वरी का Decision कब तक आएगा तो सर अभी जन्वरी मन्त की शुरुवात अभी कुछ केस आये थे जिनका आया था आपको अभी वेट करना है नेक्स्ट मन्त 10 अप्रेल के बाद जन्वरी की शुरुवात 10 क्या 5 अप्रेल को भी हो सकती है तो मालोग 10 से लेके 20 अप्रेल के बीच आपको खुश खबरी मिल जाए क्रिक न्यूस का प्रेशन है सर मेंट काउंसलिंग कंपणी से अपलाय किया हुआ है वर्क पर्मिट नवंबर से तो सर कोई रिस्पॉंस नहीं आ रहा है तो सर मैं आपसे वही कहूंगा आपकी जो कंसल्टेंसी है आप उनसे अपडेट लीजिए सर आपको अफ़र लेटर कर गया उसके बाद उन्होंने ऑनलाइन सब्मिशन स्लिप दिए और अगर नहीं दिए तो आपको वेट करना पड़ेगा सर हमारे अक्टूबर नवंबर के हमारे भी कुछ पर्मिट है जो नहीं आए शीव पुरांट जी सर कंपनी का मैं नहीं बता बाऊंगा कंपनी के प् रिजेक्शन ही आएगा वीजा के चांस मैं केता हूं थोड़े से और ज्यादा अच्छे हो जाते हैं आपका केस मेरे हिसाब से अगर आपकी कंपनी में मान लिए चार का रिजेक्शन आया आप बजगए हो मेरे पास खुद मैं फाइलिंग करता हूं मैं आपको बता रहा क्या था अक्टूमबर में समीशन था तीन अक्टूमबर का समीशन था स्वारी है ना उसमें स्वारी हां तीन अक्टूमबर का चार लोह का समीशन था तो तीन एक हमारे मित्र का बलविंदर जी नामें शाय से उनका उनको रिबायोमेट्रिक का कॉल आ गया और तीन लोह का जब DCN आया तो तीनों को rejection आया और वो जो भाई साब re-biometric करके आया उनका visa आया बोलिए तो उनके लग थी उनका re-biometric आया और वो बज गया rejection से ये बात है धरम जी पूछ रहे हैं sir driver job केसी मिलेगी total cost sir driver job मिल जाएगी आप online भी job search कर सकते हैं sir नहीं तो किसी consultancy की agency की मदद ले सकते हैं total cost सब agents का अलग है एक लाग से लेके 10 लाग तक का खर्चा है after visa services है हर प्रकार की सुविदा है हर agent की अलग लग मोनोपॉली मोनोपॉली है और अपनी conditions है ट्रम से आप देखिए तो सुदव ब्रॉन जी sir TRC खतम हो जाने के बाद क्या deport कर देते हैं हाँ sir TRC अगर आपकी खतम हो चुकी है तो आपको पेले तो rule अलग थे आपको 90 दिन दे दिये जाते थे क्रोश्या में रुकने के लिए अब ऐसा है TRC आपकी खतम हो चुकी है तो 10 दिन 15 दिन और एक मेने वाला भी प्रोविजन आ चुका है प्रावधान समझ रहे हैं लोगों चेक किया जा रहा है भी क्रोश्या जो जा रहे हैं आपको एक दिन में दो बार भी रोका जा सकता है मा जे बीएस सर मेरा वी एफेस में साथ दो को सम्मिट किया है तो सर आपका फरवरी में हुआ है तो सर आपका मई में आएगा मई में दस मई के आसपास आएगा तो अब जल्दी से अंतिम प्रेश्णों की और चलेंगे जीवन पुंजी पुछ रहे हैं हालो अच्छा एक म बन्त हो गया है कब तक वर्क पर्मिट आएगा प्रेले एजेंट ने बोला था चालिस से पेतालिस दिन में आएगा बहुत अच्छी बात है अब वर्क पर्मिट देखो हमको भी उम्मीद तो हमारे भी एजेंट ने यहीं बोला था कि साट दिन के बाद आएगा करूंगा रिक्वेस्ट करूंगा आप जागरिव से पर्मिट निकल वालो स्वारी विड्रॉ कर लो पेले फाइल को आप नवीन पांडिया जी रॉक्स री अपलाए के बाद कब तक वीजा आएगा सर नवीन पांडिया जी आप सको बताना चाहूंगा पूरे 90 से 100 दिन तो उतना ही समय लगेगा कॉस्ट कितना आता है तो सर मैं आपको बता चुका हूं कॉस्ट सब एजेंट के अलगे कि PCC क्रोशय पोडल हो गया वर्क पर्मिट कब आएगा PCC क्रोशय को में थो तो पी तो PCC आपका पोस्टाइल और यह तो पर्मिट कर तो सर आपको पर्मिट आपका एजेंट बताएगा इसके बाद इसर मेरा तो आपको बता चुका हूँ धरम और जी पूर्ट से आप वीजा का काम करते हो क्या सर फाइल का काम करते हैं वीजा का काम कोई एजेंट नहीं करता वर्क पर्मिट का काम करते हैं सभी एजेंट्स वीजा काउंसलेट देता है सर हम खली आपकी फाइल का प्रोसेस कर सकते हैं वर्क पर्मिट अपलाए कर सकते हैं वर्क नौलेज जी गूड इविनिंग सर पांच दिसंबर का समिशन था तो सर आपको नेक्ट विग वेट करना है सर बताया ना इंग्लिश नौलेज जी राठोर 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 शाहिद जी सर आपका मेल एडरस मिलेगा तो सर मेरा वाट्सप नंबर है आप उस पर करिएगा मेरे वाट्सप नंबर पे 9300 333338 पे कर दीजे आप मुझे वाट्सप कर दीजे आपका परमिट क्या सर जागरीब से फेक परमिट एजेंट देदेते हैं सर राठोर शाहिद जी आपको परमिट जागरीब सिटी नहीं क्रोशा से परमिट आपको फेक कहीं कुईसी भी SITI का सकता है जागरिप city से permit आया तो वही फेक आयगा किसी भी city का permit fake मिल सकता है Sir agent ने दो मेंने दे दी है जागरिप के possible है क्या अच्छा राठोर जी का प्रेशने दो मेंने में possible possible भी है Sir देखो मैं किसी company का नहीं बता सकता अब आप company एजेंट से पता करिएगा ठीक है अमरीच शर्माजी 19 दिसंबर का कब तक आएगा तो सर्थ दिसंबर मन्त की तो शुरुवात हो चुकी काउंसलेट ने डिसीजन भोस सारे दिसंबर के पिती हैं तो मेरा अनुमान है आपका 22 मार्च तक आ सकता है सर वो नहीं तो उसके नेक्स विक तक को वेट करना ही पड़ेगा अमरीच शर्माजी आपको तो जीवनपवाल जी सर क्लीनर में वीजा चांस है हाँ आभी क्लीनर का अगर आपका पर्मिट है तो चांस बहुत अच्छे हैं क्योंकि अभी समर वेकेशन चालू होने वाला है तो क्लीनर का वीजा चांस बहुत अच्छे हैं प्रदीप सिंग जी सर एजेंट कह रहा है कि डारेक्ट वर्क पर्मिट आएगा ओफ़र लेटर हाँ होता है सर कॉंट्रेक्ट पेपर नहीं देगा जब आपका वर्क पर्मिट आएगा तब आपको कॉंट्रेक्ट लेटर कंपल सरी मिलेगा ठीक है आपको ओफ़र लेटर नहीं दिया है तो कोई दिक्कत नहीं ठोड़ा ट्रस्ट करिए आपके पर्मिट को जब भी आए आप उसको जेन्यून तरीके से चेक करवाईएगा मनपृत जी ने परेले भी आपको बता चुका हूँ सर आपको लेटर के बाद पी सी सी का कोई क्या है है एपन है क्या लिख रहे हैं सर आप धरम जी पूछने थैंक्यू सर ठीक है ठीक है सर डॉक्वेंट्स आप मुझे वाट्सअप करिएगा मैं आपको बता दूँगा ठीक है सर डीप साब जी आ चुके हैं हेलो सर मेरा समिशन दस जनवरी का है तो आपका सर वीजा नेक्स्ट मन्थ ही आएगा सर जनवरी अभी चालू नहीं हुआ है तो मेरा अनुमान है जो 10 अप्रेल आएगा 10 अप्रेल के बाद 10 जो जनवरी का जिनके सम्मिशन थे उनके फुल फ्लेश में डीसीजन आ जाएगे जोधा खलोन जी सर क्रोशा रिजेक्शन के हाला कब तक ठीक होंगे बहुत अच्छा प्रेशन है सर ये तो चलेगा रिजेक्शन अब थोड़े से जो अभी चल रहा है न किसी कंपनी के 30 वीजा आ रहे हैं 100 में से किसी के 100 में से 50 आ रहे हैं किसी के 100 में से से आ रहे हैं तो यह चलता ही रहेगा ओवराल मैं कहूं तो 60-70% क्रोश्या का चल रहा है अभी वीजा रेश्व सत्तर परसेंट कहां गए हमारे भाई साब जी कुकिन का प्रेश्ण था अभी एवी व्लोक्स एवाई व्लोक्स है विशाल चावडा जी जी तु भाई CNC ऑपरेटर का जॉब मिलती है बिल्कुल मिलती है विशाल चावडा जी आप कौन से CNC ऑपरेटर जॉब में जा रहे हो आप तो उसमें जा रहे न सर किसमें जा रहे है मुझे मालूम है cmc operator job मिलेगी सर हे हमारे associates के पाथ दुलकुल मिल जाएगी आपको ay blocks big fan धन्यवाद संदीप blocks जी पूछ रहे सर invalid input दिखा रहा है सही reference number डालने के बाद भी सर आप ना आपका last name proper नहीं डाल रहे होंगे उसमें mistake कर रहे होंगे सर आप मुझे भेज़ दो मैं आपका भी जो invalid यह है उसको valid करके दिखा सकता हूं आँ आरकिश movie maker सर 25 दिन हो गया है वीएफेस कहा तो मिस्टर आरकिश movie जी क्या आपके एजेंट ने यह बोल दिया कि 20-25 दिन में वीज़ आएगा आपको इसा क्या बोलते है गोली दी थी लॉलिपॉप दी थी तो गलत दे दी होगी आपको लॉलिपॉप तो नभे सो दिन लग जाएंगे भाई साब आपको अभी आपके 25 दि है श्री कृष्णा जी आप PCC अप्लाइ कर दो नहीं वाली और उसकी रिसिप्ट देदो VFS सेंटर में तो वो भी चल जाएगी आपकी PCC कि आपने PCC के लिए अप्लाइ किया है तो आपकी एकस्पायर PCC पे भी आपका सब्मिशन हो जाएगा सुनील जी का प्रेशन है सुनील TMG सर जी नवंबर 9 का कब सक आएगा तो तो सुनील जी नवंबर मन के ही तो वीजा डिसीजन आ रहे है आपका अभी तक क्यों नहीं आया नवंबर मन का वेट करिए और आपका ओनलाइन स्टेटस जरूर चेक करिए क्या है अमरित शर्मा ज अच्छा है आपा इस्मोकिंग हैबित फ्रॉम लास्ट फाइफ यहस इस दीशु आप मैं मेडिकल टेस्स नो इस्ट इस्ट रिक्वायड फार क्रोश्या कंट्री पीट के सूरश कुमार सोनी जी कंट्रक्शन नहीं निकाए ठीक है कंट्रक्शन का वीजा चांस कितना है सर तो सर कांट्रक्शन के वीजा भी आ रहा है, रिजेक्शन भी आ रहा है, डिपेंड ओन कमपनी है, प्रदीप सिंग जी, ओक के एजेंट कह रहा है, सब कुछ साथ में मिलेगा, वर्क पर्मिट के साथ, ठीक है सर वो मिलेगा, तो अंतिम प्रेशनों की और चलेंगे, आज का लाइफ सेशन बहुत ज्यादा ही लंबा हो गया, आज फिर से एक घंटा हो चुका है, वीएफस समिशन के बाद सीजनल वीजा कितने दिनों में स्टांपिंग होता है, प्रेशन अच्छा है, सीजनल के मेरे साथ से साथ से सतर दिन में आपका डिसिजन आ सकता है, क्योंकि लास्ट इयर का ट्रेंड बता रहा हूं, जिनोंने लास्ट इयर 2023 में जिनके भी सीजनल परमिट थे छे मन्त वाले, तो साथ से सतर दिन में वीजा आये थे, उनके डिसिजन आये थे, तो आशा करता हूं, इस साल भी ऐसा ही करेंगे, काउंसलेट, जिनके भी सीजनल आज को मिलेगा, सर राहूल मोरिया जी, सर मेरा वर्क परमिट आया था, उसमें एड्रस गलत है, और दो मन्त हो चुके हैं, वहाँ अभी वर्क परमिट मिला नहीं, कब मिल सकता है, ठीक है, देखो आपका जो था ना, वर्क परमिट में करेक्शन है, ठीक है, एड्रस गलत तो आपका करेक्शन हो क्या आएगा, सर, आने को तो विदिन वन वीक में भी आ जाता है, नहीं तो एक करेक्शन फॉर्म देती है, वहीं कि जो पुलिस ओफिस होता है, वो एक लेटर देखते हैं, अपोलाइज का, याने कि काउंसलेट को लिखते हैं, कि हमसे गलती हो गई रहे हैं, राहुल जी कर भी वही प्रेशन है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो जलते हैं, दीप साफ सर, वीजा प्रोसेस फास्ट हो गया है, क्या अब, तो सर, वीजा प्रोसेस 90 से 100 दिन में हो गया है, मान लिजे, नवंबर मन फालो के वीजा 90 से 100 दिन और 110 दिन में आजाता है आउट आफ जागरिप का तो सुमीत भंडारी जी सर मेरा दिसंबर 22 में वीएफेस किया था कब तक आएगा वीजा सर 22 दिसंबर है तो 22 मार्च ही मान लो आपको नेक्स्ट विक और 29 मार्च तक मेक्जिमम मिल जाएगा पॉलिटिकल पार्टी अभी कहा है आप तो स अज़स में इंदोर माध्यपरदेश में बेढ हूं लाईब में इंदोर मर्द्यपरदेश सर्च कर लिया सर्च करियए google में कहा पर बहरत की सबसे cleanest city है हमारी साथ भी बार हमारी लगाता city जो आई है indoor city clean city में रहता हूँ ठीके सर अभी मैं इंडिया में ही रहता हूँ मैं अभी कोई क्रोशा के अंदर नहीं हूँ मेरे मित्रों ठीके अकाश सालूंके जी सर फर्वरी का कब तक आएगा वीजा तो सर फर्वरी के वेट करिए फर्वरी मार्च अप्रेल आगर आपका फर्वरी फास्ट है तो अप्रेल एंड में दी संभा होना है नहीं तो माई में आएगा सर आख्रीश मुवी मैकर डिलिवरी बाई का बता चुका था सर सुनील जी का प्रेशन है सर जी मैंने अभी आपको वाट्सट किया है ठीक है सर में देख लूँगा कोई बात नहीं आकाश सर आपको बता चुका हूँ आकाश जी मुकेश सेनी जी चार मन्त का चार मन्त हो गए वर्क परमिट नहीं आया तो सर अपडेट लीजिए तो अंतिम प्रेशनों की और अब बचे वे दो से तीन प्रेशन लेंगे जितने भी प्रेशने समाप्त करेंगे हवा 90000 सर सर मेरा जन्वरी आठ में VFS गरा से इसका वीजा कितना आएगा तो सर कंपनी का नाम तो नहीं समझ सकता हूँ आठ जन्वरी का है तो सर आपको next month है जो आप मान लो 15 अप्रेल तक आपका decision आ सकता है मेरा अनुमान है 15 जन्वरी maximum तक आ जाएगा आपका ठीक है गोरव जोशी जी का प्रेशन है 24 जन्वरी VFS मुंबई तो जोशी जी आपको वेट करना पड़ेगा अप्रेल मन्त का तो मेरा अनुमान है अप्रेल एंड में आपका आ जाएगा वो हो सकता है 20 से 25 अप्रेल को भी आ सकता है क्योंकि जन्वरी में सम्मिशन बहुत कम थे तो 20 से 25 अप्रेल का मेरा अनुमान है आपका आ जाएगा 90 दिन के डायरे में आ जाएगा आपका अनील ए आर सर वीएफैंच चेक्लिस्ट हेस बीज़ ने चेंज्ड सोवे अवकल स कर सकते हैं सर्झ को कि एकलिस्ट करिया व्य।ішं बैटरी सेव्र अच्छ अच्छ – व्यएफै सम्मिशन के बाद कि टीन दिन के बाद आंलाइन्स ऐस्टेशन status होता है, शिव पुर्ण जी का शिव प्रांट जी का प्रशन है कि VFS submission के बाद कितने दिन के बाद online status होता है, सब तीसरे दिन के बाद आप check कर सकते हैं, कई बार क्या होता है, आपने Friday को submission किया है तो आपका Monday को status change होका आप show होता है, उसको check करिए कि आपकी file embassy councilate को forward हुई है कि नहीं उसके 90 दिन, 45 दिन के बाद आप अपना status check करिए कि कौन सी stage पे जा चुका है वसीम अकरम जी सर्फ food delivery में तीन बंदों का visa लगा है और चार बंदों का refusal आया है देखिए live में एक भाई साब ने बहुत अच्छा बताया है क्या documents सब सेम थे नवंबर 29 को submission था refusal आया है देखिए वसीम अकरम जी ने देखिए बहुत अच्छा आपको बता दिया देखिए तीन का visa आया है चार का rejection आया है याने 40 का 40% था इस company का visa ratio माना जाए तो देखो rejection आया है नंबर 8 पर ही होगा भाई साब मैं बहुत रहा हूँ आपको नंबर 8 पर ही दिया होगा काउंसलेट के पास कोई चारा नहीं है नंबर 8 नंबर 8 को marking कर रहे हैं वो तो आप क्या करिए वापस से नया permit लीजे दूसरी company का और यहां तो फिर reappeal करिए आपकी च्वाई से जस्पाल सिंग जी सर PCC SP office वाली बिल्कुल चल जाती है जस्पाल जी बट अपोस्टाइल करवाईए तब ही चलेगी परवेश कुमार जी का पुरेशन है सर VFS में appointment के लिए क्या time लगता है तो अभी परवेश जी आपको बताना चाहूंगा मार्श की full booking हो चुकी थी 28 29 30 याने 5 जो मार्श तक थे ना पूरे appointment slots book हो चुके थे हर VFS center के मुंबई के तो खुले रहते थे वो भी बंद हो चुके थे आपको वेट करना है 25 याने 28 मार्श के बाद slots खुल जाएंगे 28 मार्श को वेट करो अप्रेल मंद के slots खुलेंगे और अगर कुछ बीच बीच में लोग cancel करते हैं तो आप वेट करो और दिखते हैं तो पिक कर लो मुके सेनीजी का प्रेशन है सर कार मेकनिक का वीजा रेशो के साथ अच्छा है सर विवेक थापा जी आ चुके हैं गुट आफटर नून सर मुझे कोरियर मुझे आपने जानकारी दी थी आपको बहुत-बहुत बलाई हैं विवेक थापा जी ने बहुत जादा धीरज रख कामना है आपका वीजा लग चुका है विवेक थापा जी का और इनकी टिकेट भी है शायस से इनकी 24 मार्च की टिकेट है शायस से मुझे इन्होंने बताया है इतना मुझे माइंड में याद नहीं फिर भी ये क्रोश्या जा रहे है 24 मार्च को जसपाल सिंग जी सर मेरी PCC डेट एक्सपायर हो गई है PCC पोस्टाइल करवानी है चल जाएगी तो PCC सर एक दिन में अपोस्टाइल हो जाएगी सर मंडे को आप दे दो मंडे के मंडे आपकी PCC अपोस्टाइल हो सकती है दिल्ली में अनिल ए आर सर सूपर मार्केट वीजा चांस अच्छे हैं सर वीजा चांस सूपर मार्केट में आ रहे हैं साहिल चोदरी जी का प्रेशन है 20 दिसंबर का मुंबई वीफेस में फाइल सम्मिट किया है वीजा कब तक आएगा तो सर साहिल जी दिसंबर मंद की भी शुरुआत हो होगा आपके जो कंसल्टेंसी है उसको आप प्रेशर करिए वह आपका प्रोसेस कर रहे हैं आप उनको बिल्कुर प्रेशर करिए आपका प्रोसेस फटाफट करवाएंगे उन्होंने गलती करी वो परमिट नया नहीं निकलवागे खले एक जो फॉर्म था उसको अगर वो कर वाले थे, क्रोशा पुलिस जिससे भी आपका ठाने से आया था, वो अगर क्रोशा पुलिस लिख देती, तो भी आपका सम्मिशन हो जाता, विवेक टोगा जी, ठांक्यू सर, आपकी सपोर्ट रहा, ठीके, तो आपने जितने प्रेशन पूछे थे, विवेक ठापा जी, आ यिवांग कुमार जी, वर्क पर्मिट आने में कितना टाइम लग रहा है, सर, वर्क पर्मिट आने में एक से लेके छे मैने भी लग रहा है, डिपेंड और इन सीटी, विवेक ठापा का वीजा चेक करने पर, प्रोसेस अन एमबेसी काउंसलेट दिखा रहा है, तो कब तक आगा तो सर आपके फादर सापका जो सम्मिशन वा डेट आफ सम्मिशन बताइए विवेक सिंग जी बस मैं लाइफ सेशन समाप्त कर रहा हूं बताइए जल्दी से आप इसके बाद साहिल शोदरी जी धन्यवाद आपका भी जस्पाल सिंग जी का सर मेरा वर्क पर्मिट आ च चल जाएगी अगर आपका मंडे का भी है न सम्मिशन स्वारी क्या बताओं जस्पाल जी आपका अगर 18 मार्श का कल का भी सम्मिशन है तो आप नई PCC वही ले जाओ विदावट अपोस्टाइल और पुरानी PCC अपोस्टाइल दो तो चल जाएगी कोई प्रोब्लम नहीं तो डाइमन क्या प्रेशन है इनका डाइमनड जी का प्रेशन डाइमन बंदन जी No January का सम्मिशन था तो जनवरी का आप नेक्स मन्त वेट करो 10 अपरेल के बाद जनवरी की शुरुवात होगी मेरा अनुमान हे दुवा जी का प्रेशन है सर शहाड जी यह प्रेशन आपका ठीक है आज का प्रेशन है हम आखरी प्रेशन है जो विवेक जी का था बीस बारा का सम्मीशन है आपके फादर साब का तो अक्टूबर मंत का जो सम्मीशन है आपके पापा जी का सम्मीशन बीस बारा का है तो सर अक्टूबर स्वारी दिसंबर अक्तूबर याद आ गया तो आपके बीस बारा का है तो आपको नेक्स्ट वीक का वेट करना है बाविस से लेके 29 मार्च को डिसीजन आ जाएगा विवेक सिंग जी तो आप एना ओनलाइन स्टेटस चेक कर लेना मंडे टू फ्राइडे साड़े पास से साड आपके डेडी जी का तो किसी भी दिन आपको मिल सकता है मेरा अनुमान है 22 तारिक तक आप वेट करो 22 फ्राइडे को ज्यादा चांस फ्राइडे को रहेगा क्योंकि 20 आपका डिसंबर है न तो ठीक है आज का हम लाइव सेशन समाप करते हैं तो जैश्री महाकाल जैश्री सभी मित्रे हमारे जितने भी लाइव में चुड़े थे और हमारे जितने भी हमारे मुस्लिम रीजन को जो फॉलोवर्स हैं उनको एक बार फिर से रमजान महा की मुबारक आपकी दुआएं कबूल हो और आपका रमजान का जो महना है आपकी जितनी भी दुआएं हो आप ज जो मैंने पिछला जो वीडियो बनाया था आपको रमदान महा की मुबारक नहीं दे पाया था उसके लिए मैं एक बार फिर से शमा चाता हूँ तो करते हैं आज के इस वीडियो को यहीं पर समाब जैश्री महाकाल जैश्री कृष्णा धन्यवा सभी को